हाँ, तो हम कॉम्प्लेक्स एनालिसिस के इस टॉपिक पर हम पहले चर्चा कर चुके हैं कि कॉम्प्लेक्स नंबर्स क्या होते हैं, कॉम्प्लेक्स नंबर को किस तरह से हम देख सकते हैं, उसको ज्यामिति रूप में, ज्योमेट्रिकल वे में देखना, उसे अलजेब्राइक बीजगणितीय रूप में देखना, उसको अंकगणितीय रूप में देखना, ये सब चीज़ें हम जान चुके हैं। अब हम आ रहे हैं कॉम्प्लेक्स एनालिसिस में, और कॉम्प्लेक्स फंक्शंस क्या होते हैं, कॉम्प्लेक्स मैपिंग्स क्या होती हैं, ये भी हम पहले बता चुके हैं। अब हमारा उद्देश्य है सही तरीके से डिफरेंशिएशन के बारे में बात करना, जो हम पहले भी देख चुके हैं कि डिफरेंशिएशन किस तरह से किया जाता है, और जो हमने आपको पहले बताया था कि कॉम्प्लेक्स यदि कोई फंक्शन दिया हो आपको, if f z is a complex function, और मैंने आपको बताया था जब हम ज्योमेट्रिकल वे में बात करेंगे तो इसी कॉम्प्लेक्स फंक्शन को हम कॉम्प्लेक्स मैपिंग भी कहते हैं, कॉम्प्लेक्स फंक्शन, और कई लोग इसको मैपिंग कहना भी पसंद करते हैं, पर इसका अर्थ यदि हम हायर डायमेंशन में जाएंगे तो इनके बड़े ही अच्छी तरीके से और संदर्भित अर्थ हैं इन सब चीज़ों के। सो एफ जेड कोई कॉम्प्लेक्स फंक्शन है, और मान लेते हैं ये फंक्शन किसी ओपन सेट या किसी सेट पर मान लें, ओपन सेट कहना ज़्यादा अच्छा होगा, किसी ओपन सेट से कॉम्प्लेक्स, ये सी जो है ये कॉम्प्लेक्स नंबर्स का सेट है, सी कॉम्प्लेक्स नंबर का सेट है, ये कोई फंक्शन है, और हमने पॉइंट ए लिया था, ए कोई पॉइंट है ए पर, तो हमने डिफाइन किया था कि ए को f is called differentiable, f is called differentiable at A if ये लिमिट एग्जिस्ट करती हो। कौन सी limit? F A plus H minus F A upon H. याद रखिए एच यहां पर एक कॉम्प्लेक्स नंबर है, यदि ये लिमिट एग्जिस्ट करती है तो हम कहते हैं कि हमारा फंक्शन डिफरेंशिएबल है किस पॉइंट पर? ए पॉइंट पर। और याद रखिए ये a plus H और a ये बता रहा है कि यदि फंक्शन हमारा, ये कोई मेरा सेट ए है और फंक्शन इस ए सेट से कहां जा रहा था, याद करो सी पर, कॉम्प्लेक्स प्लेन पर ये फंक्शन जा रहा है। ए यहां पॉइंट था तो हमने ए को ओपन सेट इसलिए लिया था, इससे एक फायदा मिला था मुझे। इस एक्चुअली ये डिफरेंशिएशन तभी संभव है जब फंक्शन ए के आसपास भी डिफाइन हो। इसको नेबरहुड कहा था हमने ए का, नेबरहुड ऑफ ए, जो डिस्क हमने ले लिया है। और आपको पता है यदि मेरा सेट ए ओपन है तो उसके हर पॉइंट के अराउंड मैं एक डिस्क बना सकता हूं जिस पर मेरा फंक्शन, एक डिस्क बना सकता हूं जिस पर मेरा फंक्शन उसके हर पॉइंट पर डिफाइंड हो। कहने का मतलब है ये पॉइंट ए आइसोलेटेड पॉइंट नहीं होना चाहिए मीट्रिक स्पेस की टर्म में, ये नॉन आइसोलेटेड पॉइंट होना चाहिए। तो ये लिमिट, इस लिमिट को देखने के बाद में हमने अपने पहले लेक्चर में भी कहा था, इस लिमिट को देखने के बाद में आपको ये लगेगा कि ये डेफिनेशन तो वही है जो आपने रियल एनालिसिस में की है। वास्तव में ये डेफिनेशन बिल्कुल सेम है, कुछ हल्के से फर्क है। हल्का फर्क क्या है? H goes to zero कहा आपने। H goes to zero का मतलब ये होता है, यदि मैं h goes to zero कहूं, h zero को जा रहा है, तो h को रियल एनालिसिस में तो आपने सारा काम एक लाइन में किया था, और यदि आप कह रहे हैं कि h goes to zero तो वहां दो ही पॉसिबिलिटी थी, h यदि राइट साइड से जीरो को जा सकता है या h left side से जीरो को जा सकता है। पर कॉम्प्लेक्स प्लेन के केस में सिचुएशन चेंज हो गई है। H zero को जा रहा है, इसका मतलब क्या हो गया, ये जीरो है मान लीजिए, मैं कह रहा हूं h zero को जा रहा है, कोई h है, it is moving towards zero, तो h को जीरो की ओर जाने के कई पथ, कई रास्ते मौजूद हैं उसके लिए। ऐसे जा सकता है, ऐसे जा सकता है, डायरेक्ट जा सकता है, घूम के जा सकता है। So there are infinite number of choices zero को अप्रोच करने की। यहां पर केवल दो चॉइसेस थी, तो यहां पर ये डेफिनेशन ज्यादा रिजिड है इस सेंस में। ये लिमिट एडजस्ट करना एक बड़ी स्ट्रॉन्ग कंडीशन है, क्योंकि हर पाथ से हम किसी भी पाथ से ट्रेवल करके जाएं, लिमिट एग्जिस्ट करनी चाहिए और सेम होनी चाहिए। तो इस डेफिनेशन में कई चीजें छिपी हुई हैं, हम आएंगे उस बारे में चर्चा करेंगे बाद में, कितनी चीजें छिपी हैं, पर ये डेफिनेशन बिल्कुल वही डेफिनेशन है, आपने सही पहचाना, ये डेफिनेशन वही डेफिनेशन है जो डेफिनेशन हमने रियल के केस में की थी। और यदि ये लिमिट एग्जिस्ट करती है, इसका अस्तित्व है, यदि इस लिमिट एग्जिस्ट करती है तो हम इसी लिमिट को फंक्शन का डेरिवेटिव कहते हैं इस पॉइंट पर। तो f is nothing, यदि ये लिमिट एग्जिस्ट करती है, कौन सी लिमिट जो हमने ऊपर लिखी है, यदि ये लिमिट एग्जिस्ट करती है, एग्जिस्ट करना मतलब फाइनाइटली एग्जिस्ट करना, कोई फाइनाइट कॉम्प्लेक्स नंबर होगा, यदि ये लिमिट एग्जिस्ट करती है तो हम इस एफ डैश ए को कहते हैं derivative of f at point A. इसको डेरिवेटिव कहते हैं, फंक्शन को डेरिवेटिव किसी पॉइंट ए पर। और हम ये भी कहते हैं and say that function is differentiable at a. यदि मैं ये कहना चाहूँ कि फंक्शन सेट ए पर डिफरेंशिएबल है तो मैं ये कहूँगा कि फंक्शन सेट ए के हर पॉइंट पर डिफरेंशिएबल है। तो इसे function differentiable at a point A का मतलब ये है, ये लिमिट एग्जिस्ट कर जाए, ये उस लिमिट की वैल्यू है, और हम कहेंगे फंक्शन इसको उस लिमिट की वैल्यू को हम डेरिवेटिव कहते हैं फंक्शन का, जैसे रियल में कहते थे, और जैसे रियल में हम कहते थे ये फंक्शन डिफरेंशिएबल है। रियल से थोड़ा सा डिस्टिंक्शन करने के लिए मैं क्या कहूँगा, बार बार मैं कहूँगा ये फंक्शन कॉम्प्लेक्स डिफरेंशिएबल है, क्योंकि हम कॉम्प्लेक्स एनालिसिस में बात करें तो मैं इसका नाम मैं बताऊँगा। कॉम्प्लेक्स डिफरेंशिएबिलिटी बड़ी स्ट्रॉन्गर कंडीशन है देन रियल डिफरेंशिएबिलिटी से। ये हम बाद में आएँगे, इस चर्चा पे आएँगे, पहले हम इस पर ध्यान दें अच्छी तरह से। ये फंक्शन डिफरेंशिएबल, इसको डेरिवेटिव कहते हैं। आपका दूसरा क्वेश्चन ये होगा मुझसे कि आपने किसी फंक्शन को किसी पॉइंट पर कब वो डिफरेंशिएबल या कॉम्प्लेक्स डिफरेंशिएबल कहलाएगा, ये आपने डिफाइन कर दिया। क्या डिफरेंशिएशन के जो रूल रियल में वैलिड थे, क्या वो रूल यहाँ भी सत्य होंगे या वैलिड होंगे? ये बड़ा नेचुरल क्वेश्चन है और इसका भी आंसर है यस। जो रूल वहाँ हुआ करते थे वही रूल यहाँ पर भी होंगे। कैसे रूल? डिफरेंशिएशन के फार्मूले कैसे? If f and g are any two complex functions, if and and if they are differentiable. Differentiable कैसा डिफरेंशिएबल? जो मैंने अभी आपको समझाया है, complex differentiable at a point A, then Then ये बातें होंगी। कौन कौन सी बातें? F plus minus g is also differentiable at A. Second, f into g, product of two functions, is also differentiable at A. Third, first, second, third, f of g is also differentiable at A provided GA is not equal to 0. GA zero नहीं होना चाहिए नेचुरली है, तभी ये फंक्शन डिफाइन होगा। और मतलब कहने का मतलब है दो फंक्शंस का सम, दो फंक्शन का डिफरेंस, दो फंक्शन का प्रोडक्ट और दो फंक्शन का कोशेंट, ये सभी चीजें वही रूल हैं जो आपने रियल में पढ़े थे और ये यहां पर भी वैलिड होंगे। तो मैं आपको एक सिंपल सा रूल दिखा के दिखा रहा हूं, बाकी सब आपको कार्य खुद करने हैं, मैं एक आपको करके दिखा रहा हूं। जैसे कि हम प्रोडक्ट की बात करते हैं, प्रोडक्ट फॉर्मूला। प्रोडक्ट फार्मूला क्या कहता है? पहले तो मैं बताऊं प्रोडक्ट डिफाइन कैसे होता है। डेफिनेशन हमने प्रोडक्ट की कैसे दी थी? एफ डॉट जी को किसी पॉइंट जेड पे लगाया तो आपको क्या मिलेगा? F Z into G Z. ये फॉर्मूला है प्रोडक्ट का जो हमने डिफाइन किया है। मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूं, हाँ मैंने एक चीज और लिखी, हमने जो एफ डैश ए लिखा था, हम ये कहना चाहते हैं कि फंक्शन का डेरिवेटिव एफ किस पॉइंट पर? ए पॉइंट पर। तो फंक्शन डिफरेंशिएबल है किस पॉइंट पर? ए पॉइंट पर, D F upon D Z. तो मैं यहां फार्मूला निकाल रहा हूं आपका एफ डॉट जी। ये फार्मूला वही फार्मूला है जो आपने रियल के केस में देखा है। कैसे? D F upon D Z, और किस पॉइंट पर, यदि आप पॉइंट पे बात करना चाहते हैं तो मैं पॉइंट लिख देता हूं, किस पॉइंट पर बात कर रहे हैं जिस पर आपने डिफरेंशिएशन लिया है। At the point A G A plus F A derivative of second function g at point A. हम सिंपली हम ये मान के चल रहे हैं कि हमारा फंक्शन डिफरेंशिएबल है, तो हम ए को छोड़ दें तो हमारा फार्मूला याद करने के लिए आपके लिए ये फार्मूला ज़्यादा उचित होगा। डॉट मैंने लगाया है, मैंने डॉट हटा दिया यहाँ पर। प्रोडक्ट में कभी डॉट लगाते हैं, डॉट प्रोडक्ट के लिए था जो डेफिनेशन दी है, डॉट हटा भी सकते हैं आप। तो मेरा फार्मूला सिंपल सा ये है जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। क्या फार्मूला बताना चाह रहा हूँ मैं? D F upon D Z into G plus F D G upon D Z. ये मेरा सिंपल सा फार्मूला है जो आप याद रख सकते हैं, और जिस पॉइंट पर फंक्शन डिफरेंशिएबल है उन पॉइंट पर इनकी वैल्यू निकाल लेंगे आप। ठीक है, तो हम इस फार्मूले की बात करें, फार्मूला कैसे आया है किसी पॉइंट पर, तो इस फार्मूले की बात करना हम शुरू करते हैं। किस तरह से करें फार्मूले की बात भाई? तो बहुत सिंपल तरीका है। फार्मूले की बात करने के लिए हम इस तरह से करते हैं। हमारी डेफिनेशन क्या कहती है, तो हम इवेल्युएट करें, हम करना, हमें क्या पता है, हमें पता है डी एफ जेड ए पर हमें पता है कौन सी लिमिट, याद करो ये फंक्शन एफ डिफरेंशिएबल था ए पर, इसका मतलब ये चीज सही है, एफ ए अपॉन एच। दूसरा फंक्शन भी डिफरेंशिएबल था, याद करो जी भी ए पर डिफरेंशिएबल है, और इसकी डेफिनेशन क्या है, वही G A plus H minus G A upon H. अब हमें निकालना ये फॉर्मूला है, तो मैं एस्टिमेट निकाल रहा हूं आपके सामने। क्या करना चाह रहा हूं मैं, किस तरह से एस्टिमेट निकालूंगा, डी अपॉन डी जेड। ये लिखने के पहले मैं एक काम करता हूं, सबसे पहले मैं आपको बना के दिखाता हूं मैं क्या करना चाह रहा हूं। मुझे चाहिए क्या, मुझे ये चाहिए। तो हमें क्या चाहिए, हमें ये निकालना एक्चुअली देखा जाए तो F G A plus H minus F G A upon H, हमें इस, इस की लिमिट निकालनी है। तो हम एक काम करें, हम पहले इसे थोड़ा सा एडजस्ट कर लें अपने हिसाब से। F G A plus H का मतलब क्या होगा बोलिए, अकॉर्डिंग टू डेफिनेशन ये होगा F A plus G, G A plus minus F A G A upon H. इसको फिर से थोड़ा सजा लें अच्छी तरह से अपने हिसाब से, क्या करना हमें, तो ये हमें, हम पहले एस्टिमेट निकाल रहे हैं, तो हमने यहां से अपना कार्य शुरू किया है, याद रखिएगा। अब देखिए मैं ट्रिक, ये ट्रिक बहुत कॉमन ट्रिक है जो आपने कई बार की है। F A plus H G A plus H minus F A G A plus H plus F A G A plus H minus F A G A upon H. इसका मतलब हम बहुत सिंपल जगह पहुंच गए। और आपको ये ट्रिक पता है, ये ट्रिक नई नहीं है, ये ट्रिक पहले भी आप कर चुके हैं। कहां पर? ये ट्रिक आपने पहले भी की थी, किसमें? रियल के केस में। तो ये मैंने आपको इसलिए बताया है कि जो काम हमने रियल में कहा करा है ट्रिक का, वही काम हम यहां भी कर सकते हैं और हमारा रिजल्ट आएगा। तो हमने क्या पाया? हमने ये पा लिया। अब क्या पाया हमने? F G A plus H minus F G A divided by H. क्या मिल गया हमें? हाँ, जरा ध्यान से देखिए पहले दो टर्म को, इसमें से हम G A plus H common निकाल लें, क्या बचेगा? ये देखिए ए प्लस एच प्लस क्या कॉमन निकालें? एफ ए, क्या बचेगा? Yes, G A plus H minus G A upon H. इसका मतलब हमारे पास क्या बचा? F A plus H minus F A upon H G A plus H plus F A G A plus H minus G A upon H. बस हमारा कार्य पूरा हो गया। कैसे हमारा कार्य पूरा हुआ ये देखिए आप, हमने बड़ा अच्छा काम पूरा कर लिया। अब हम दोनों तरफ लिमिट लगा दें, दोनों तरफ हम लिमिट लगा दें और देखें लिमिट एग्जिस्ट करती है कि नहीं करती है। Minus F G A upon H, यहां भी लिमिट लगाइए, इस पर लिमिट लगाइए, इस पर लिमिट लगाइए, दोनों पे लिमिट लगा सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये लिमिट एग्जिस्ट करती है। और ये वाली लिमिट क्यों एग्जिस्ट करेगी? क्योंकि फंक्शन यदि किसी पॉइंट पर डिफरेंशिएबल होता है तो फंक्शन उस पॉइंट पर कंटिन्यूअस भी होता है। इसी तरह से ये तो कांस्टेंट है, लिमिट इस पर लगेगी और इस पर लिमिट एग्जिस्ट करती है, तो हमारा काम बहुत ही सरल हो गया। Limit h goes to zero, f a plus h minus f a upon h.
Limit h goes to zero g a plus h plus f a limit h goes to zero g a plus h minus g a upon h. और लीजिए आपका ये आंसर आ गया। क्या आंसर आया? यहां की चीज को हम यहां ले आए, क्या आंसर आया? Limit h goes to zero f of g a plus h minus f a upon h equal to, हाँ यह देखिए, ये हमें पता है फंक्शन ए पर डिफरेंशिएबल है, तो क्या आया? डी किस पॉइंट पर? ए पर। H goes to zero होगा तो जी ए प्लस एच बराबर जी ए हो जाएगा क्योंकि फंक्शन कंटिन्यूअस है। तो क्या आया? जी ए प्लस क्या था? एफ ए, वहां क्या आया? जी ए। लीजिए ये देखिए, ये फार्मूला देखिए जो मैंने लिखा था, बिल्कुल एग्जैक्टली वही फार्मूला निकल के आ गया। और इसका मतलब फंक्शन डिफरेंशिएबल है ए पॉइंट पर, और मैंने फार्मूला ये निकाल दिया। क्या फार्मूला निकाल दिया? एफ जी किस पॉइंट पर? ए पॉइंट पर। क्या आया था? ए पॉइंट पर into G A, F A point पर। इस फार्मूले को आप शॉर्ट फॉर्म में ऐसे भी लिख सकते हैं, और ये फार्मूले। तो हमने ये करके क्या सीखा, मैंने आपको जो ये कराया है इससे हमने एक बहुत ही सिंपल सी बात सीखी कि ये फार्मूले जो मैंने लिखे थे डिफरेंशिएशन के फार्मूले, ये सारे फार्मूले जैसे रियल में हैं सही, उसी तरह से कॉम्प्लेक्स में भी आ जाते हैं और बिल्कुल उसी मेथड से, पद्धति से आती है जैसे हमने वहां किया था। तो ये आपके लिए होमवर्क है कि आप बचे हुए फार्मूले को, और यदि आपको नहीं आता है तो आप रियल में जो आपने किया था, जिस तरह से रियल में किया था, उसी तरह से यहां पर भी करके इसको निकाल सकते हैं। ये डिफरेंशिएशन के फार्मूले हैं। अब हम बात करें डिफरेंशिएशन के फार्मूले में किसकी, जो वास्तव में डिफरेंशिएशन को स्पेशल बनाता है, वो है चेन रूल। आपने रियल में भी किया था चेन रूल, चेन रूल ये सबसे इंपॉर्टेंट है। चेन रूल कैसे, मैं क्या बोलना चाह रहा हूं आपको, फिर से सुनिए। चेन रूल में हम, चेन रूल जो होता है वो फंक्शंस के कंपोजिशन के लिए होता है। Differentiation of कंपोजिशन ऑफ फंक्शंस। कैसे? जैसे देखिए, जरा ध्यान से देखिएगा, ये फंक्शन है मेरा, ये ए किसका सबसेट है? सी का। ये मेरा फंक्शन एफ है जो यहां से कहां गया? बी, जो सबसेट है सी का। और एक दूसरा फंक्शन है जो कहां गया? बी से किस पे गया? दूसरा फंक्शन है जी, जो मान लीजिए जी इस बी से सी पे चला गया। तो सुविधा के लिए हम एक काम करें, हम इसको हटा देते हैं, हम ये ए बी सी का चक्कर ही हटाते हैं थोड़ी देर के लिए आपकी सुविधा के लिए। हम क्या करते हैं, सीधे सीधे हम बोलते हैं ये सी है, ये भी सी है और ये भी सी है। क्यों हम इस चक्कर में पड़े? हाँ, कंपोजिशन करते समय हमें ध्यान देना होगा। तो फंक्शन का कंपोजिशन कैसे कब वैलिड होगा? एफ, एफ सी से सी में गया, जी सी, ये मैंने आपके सिंप्लीफाई करने के लिए किया है कि कहीं चक्कर नहीं करना। वैसे ये ए बी सी रखने पर आपको ध्यान रखना होगा कि कंपोजिशन कब पॉसिबल है और कब पॉसिबल नहीं है। यहां दोनों कंपोजिशन पॉसिबल है, यहां एक कंपोजिशन पॉसिबल है, कौन सा वाला? तो क्या कंपोजिशन डिफाइन करें, तो ये कहते हैं जी ऑफ एफ ऑफ जेड। यहां एक पॉइंट उठाइए जेड, पहले एफ इसको कहां ले जाएगा? इसमें। क्या नाम होगा इसका? G Z, G Z, oh sorry F Z, sorry F Z, F Z पर फिर क्या लगाइए? जी लगाइए इस पॉइंट पर। ये इसको कहां ले जाएगा? ये इस जगह पे ले आएगा। ये फॉर्मूला है। जेड पॉइंट यहां उठाया, इस पर एफ लगाया, उसकी इमेज यहां बनी, इस इमेज पर जी लगाया और जी ने उसको फाइनली यहां पहुंचा दिया। तो दो फंक्शन को हमने कंपोज कर दिया। कंपोज कर दिया माने मैंने एक काम किया कि यदि कोई व्यक्ति मुझसे डायरेक्टली देखना चाहे तो उसने ये किया, जेड पर कौन सा फंक्शन लगाया? G of F. G of F को जब जेड पे लगाया तो उसने सीधे क्या दे दिया मुझे? जी ऑफ एफ को किस पे लगाया? जेड पर। तो उसने सीधे मुझे दे दिया जी एफ जेड। ये फॉर्मूला है कंपोजिशन का, जी ऑफ एफ ऑफ जेड। यहां पर एफ ऑफ जी भी पॉसिबल है, क्यों? क्योंकि एफ सी से सी में जा रहा है, अदरवाइज ये पॉसिबल हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। हम उस पर नहीं आएंगे, हम उस पर चर्चा नहीं करेंगे, हम इस सिंपल वाले केस की बात करें पहले। अब आपने मुझसे ये कहा कि एफ फंक्शन किसी पॉइंट जेड पर डिफरेंशिएबल है।
और जी फंक्शन एफ जेड पर डिफरेंशिएबल है, तो क्या आप दिखा सकते हैं कि जी ऑफ एफ जेड पर डिफरेंशिएबल होगा? क्या कहा मैंने, बोलिए। एफ इज कॉम्प्लेक्स डिफरेंशिएबल को मैं ऐसे भी लिखूंगा कभी-कभी, सी डिफरेंशिएबल। कॉम्प्लेक्स क्यों लिख रहा हूं, याद रखिए हम कॉम्प्लेक्स एनालिसिस में बात कर रहे हैं, इसलिए कॉम्प्लेक्स लिखा, लिखने की कोई खास जरूरत नहीं है। F is C differentiable at point Z and G is C differentiable. C differentiable means complex differentiable. C differentiable at point, at point Fz. Then we can show that G of F is C differentiable at Z. And formula for it is written as, ये फॉर्मूला लिख रहा हूं मैं आपका, ये मैंने डेरिवेटिव इज जी, जी का डेरिवेटिव एफ जेड पर और फिर एफ का डेरिवेटिव जेड पर, ये प्रोडक्ट है इनके बीच में, ये फॉर्मूला है। कई लोग इस फॉर्मूले को ऐसे लिखते हैं, D D Z of G of F is D D Z G of F Z into D D Z F F Z. तो एक्चुअली ये, ये डिफ्रेंशिएशन, ये डिफ्रेंशिएशन जेड के लिए नहीं, एफ जेड के, ये एफ जेड है वेरिएबल यहाँ पर, उसके रिस्पेक्ट में किया और फिर एफ जेड का जेड के रिस्पेक्ट में किया। तो ये फार्मूला आपका बना, इस फार्मूले को कहते हैं चेन रूल, इस फार्मूले को कहते हैं चेन रूल। ये फार्मूला चेन रूल है सीधा सा। पहले मैं चेन रूल को आपको एक एग्जाम्पल से दिखाता हूँ, ज़्यादा अच्छा होगा मैं एग्जाम्पल से दिखाऊं। चेन रूल डिफरेंशिएशन, जैसे हम जानते हैं डिफरेंशिएशन, किसका डिफरेंशिएशन हम जानते हैं बताइए। हाँ चलिए बोलिए, हमको पता है हम इसका डिफरेंशिएशन निकाल सकते हैं। ई जेड का डिफरेंशिएशन क्या होगा, चलिए निकालें, कैसे होगा बोलो। H goes to zero, Z plus H, E Z upon H, अब थोड़ी सी दिक्कत है। क्या दिक्कत है? दिक्कत ये है कि हमें ये पता लगाना ई जेड की, तो मैं एक काम करता हूँ, मैं आपके लिए एक सिंपल सा काम करता हूँ। पहले हम थोड़ा सा मान लेते हैं, इसको हम करेंगे, मैं आपको करके दिखाऊंगा, पर पहले मैं मान लेता हूँ। ये मैं दिखाऊंगा आपको कि D D Z of E Z equal to E Z होता है। ये मुझे दिखाना, मैं दिखाऊंगा इसे डिफ्रेंशिएशन। वैसे हम ये दिखा चुके हैं इन फंक्शन के डिफ्रेंशिएशन क्या होते हैं अपनी पिछली क्लास में, पर फिर भी हम फिर से करेंगे कभी आपके लिए। इसका डिफ्रेंशिएशन वही होता है जैसा रियल में होता है, cos z. D d z of E z E Z होता है। ठीक है, अब मैं आपसे पूछ रहा हूं ये क्या होगा। मैं दोनों का कंपोजिशन करता हूं, E of sine z. E of sine z कैसे बना जाए, ध्यान से देखिए। ई ऑफ साइन जेड क्या है? ई ऑफ साइन जेड ये है, एक्सपोनेंशियल ऑफ, ये दो फंक्शन का कंपोजिशन है। किसका फंक्शन है? पहला फंक्शन क्या था? एक फंक्शन है ई जेड, दूसरा फंक्शन क्या है? साइन जेड। तो एफ ऑफ जी जेड क्या होगा? हाँ बोलिए, अभी अभी आपने देखा एफ ऑफ जी जेड होगा। जी जेड क्या होता है बोलिए? साइन जेड। और एफ साइन जेड क्या होता है बोलिए? इस जेड की जगह साइन जेड रखा तो क्या आ गया? देखिए, तो एफ ऑफ जी है ये, ये फंक्शन, ये यदि ये फंक्शन एफ जेड है, ये फंक्शन जी जेड है, ये फंक्शन जी जेड है, ये एफ जेड है, जी जेड है, तो ई साइन जेड कुछ नहीं, एफ ऑफ जी जेड है। और अभी हमने चेन रूल बनाया था। चेन रूल क्या कहता है? हाँ बोलिए। चेन रूल कहता है पहले डिफ्रेंशिएशन किसका करिए? ई का। तो ई का डिफ्रेंशिएशन तो वही होता है, ई जेड बराबर ई जेड होता है, तो इसका डिफ्रेंशिएशन तो साइन जेड आएगा। और फिर किसका डिफ्रेंशिएशन करिए? साइन जेड का क्या आएगा? कॉस जेड। ये देखिए फार्मूला आ गया चेन रूल से, सिंपल सा। तो हम मैं आपको, ठीक है, हम पहले चेन रूल के उस फार्मूले को डिराइव करने के पहले हम एक बात नोट कर लें, वो ज़्यादा अच्छा होगा। कौन सी बात नोट करें? आप ये जानते हैं, क्या चीज़ आप जान रहे हैं? एफ फंक्शन जो था वो जेड पर डिफरेंशिएबल था, इसका मतलब फंक्शन एफ जेड पर कंटिन्यूअस भी है। इसका मतलब limit h goes to zero f z plus h minus f z will be zero, और जीरो या ये जीरो को जाएगी। यदि एच जीरो को जाता है तो इसको कहने का तरीका, वैसे सबसे अच्छा तरीका ये होता है कि इसका डिफरेंस भी किसको जाएगा? जीरो को। ये कहां से आया? क्योंकि एफ जेड पर डिफरेंशिएबल है, इसका मतलब एफ जेड पर कंटिन्यूअस है।
तो ये डिफरेंस भी जीरो को जाएगा। और इतना यदि हमें पता है तो फिर हम काम कर सकते हैं। कैसे, देखिए अब मैं आपको एस्टिमेट निकाल के दिखाता हूं। अब काम में कुछ बचा ही नहीं। ये एक मेन चीज थी। इस तरह के फार्मूले में याद रखिए कुछ बातें मेन होती हैं जो आपको नोट करनी है, सेंट्रल आइडिया क्या है। इसके बाद में हमारा चेन रूल का फार्मूले में कुछ बात बची ही नहीं। देखिए मैं आपको करके दिखा रहा हूं। माइनस एफ जेड, और देखिए इसको हमने लिखा क्या, माइनस, और अब देखिए मैं क्या एडजस्टमेंट कर रहा हूं, क्योंकि मेरे पास एक बहुत ही अच्छा टूल मौजूद है। F Z plus H minus F Z into, अब ये तो एक्स्ट्रा पॉइंट है तो मैंने इसको किया F Z plus H minus F Z upon H. अब हम तैयार हैं अपने काम के लिए। क्यों तैयार हैं? अब मैं लिमिट लूंगा। लिमिट में बात नोट करिए, यहां पर भी मैं लिमिट कैसे लूंगा देखिए। मैं जब लिमिट लूंगा तो मैं क्या लिखूंगा लिमिट के लिए, ध्यान दीजिए थोड़ा सा। मैं ये लिमिट ले रहा हूं, मुझे दिखाना है कि लिमिट एग्जिस्ट करती है और मैं जस्टिफाई करूंगा कैसे। लिमिट ले रहा हूं मैं ये अपॉन एच। क्या लिमिट लिया, यहां से यदि लिमिट लिए तो इस साइड की भी लिमिट ली। ये लिमिट क्या आई, F Z plus H minus G of F Z upon minus F Z, और साथ में कौन सी लिमिट आ गई, limit h goes to zero F Z plus H minus F Z upon H. याद रखिए लिमिट, लिमिट इस पूरे पर लगाया था मैंने, लिमिट मैंने इस पूरे पे लगाया है। जब दो फंक्शंस के प्रोडक्ट पे लिमिट लगाते हैं तो लिमिट अलग-अलग फंक्शन पे तभी लगती है जब दोनों अलग-अलग एग्जिस्ट करें। ये तो मुझे पहले से पता है कि एग्जिस्ट करेगा और ये भी एग्जिस्ट कर जाएगा। क्यों? क्योंकि अभी मैंने बताया था आपको, यदि h जीरो को जाता है तो ये क्वांटिटी भी जीरो को जाएगी, और यदि ये क्वांटिटी जीरो को जा रही है तो ये क्वांटिटी क्या है, जरा ध्यान से देखिए। ये h क्या था, ध्यान से देखिए h क्या था। यदि आप ध्यान से देखेंगे तो h क्या था, z plus h minus z है। तो z plus h की जगह मैंने लिखा है f z plus h और माइनस z की जगह लिखा है एफ जेड। तो ये क्वांटिटी के नाम बदल दिए मैंने, पर ये क्वांटिटी कर क्या रही है, ये जीरो को जा रही है। इसका मतलब मुझे यहां क्या मिला, जी डैश एफ जेड। एच किसको जाएगा, जीरो को, डॉट, ये तो मैं पहले से जानता था क्या था, एफ डैश जेड। इसका मतलब मुझे मिल गया G of f z into d d z of f z. और ये देखिए फार्मूला तैयार हो गया। तो ये भी कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, तो ये बड़ा अच्छा सा फार्मूला है जिसको चेन रूल कहते हैं। और चेन रूल बहुत ही चेन रूल किसी भी एनालिसिस में डिफरेंशिएशन की बैकबोन होती है, जो आपको याद रखना चाहिए। तो डेरिवेशन कोई नया नहीं है, यही डेरिवेशन आपने रियल के केस में भी किया था। तो हमने इस लेक्चर में अभी तक क्या सीखा है, मैंने डिफरेंशिएशन के फार्मूले लिखे थे फंक्शन के सम के लिए, फंक्शन के प्रोडक्ट के लिए, फंक्शन के कोशेंट के लिए। मैंने लास्ट में आपको बताया फंक्शन का क्या, कि फंक्शन का चेन रूल, चेन रूल जो कॉम्प्लेक्स फंक्शंस में है, यदि वो डिफरेंशिएबल है सुटेबल पॉइंट्स पर, तो उसका चेन रूल भी वैलिड होता है। तो ये इसमें हमने ये आप कह सकते हैं कि हमने इस लेक्चर में एक प्रकार से जो हम रियल में देखते थे उसी का रिपीटिशन किया है। तो अच्छी बात है, हमने नोट किया कि रियल में डिफरेंशिएशन जिन फॉर्मूलों को लेके चलता है, चेन रूल को जिस तरह से फॉलो करता है, कॉम्प्लेक्स डिफरेंशिएशन भी ऑलमोस्ट उसी तरीके से काम करता है। तो अभी भी कॉम्प्लेक्स डिफरेंशिएशन, जिसको मैंने सी डिफरेंशिएशन कहा था या सी डिफरेंशिएबल कहा था फंक्शन को, अभी तक हमने उस रहस्य को जाना ही नहीं है कि इसमें ब्यूटी क्या है इस डिफरेंशिएशन में। हम अपने अगले लेक्चर में, जो अभी लेक्चर आने वाले हैं बाद में, उसमें हम जानेंगे कि ये डिफरेंशिएशन रियल डिफरेंशिएशन से काफ़ी अलग होगा।